Welcome to our channel Gyapan Academy. यहाँ सबसे पहले हम लोग कुछ बेसिक जान लें, इससे आपके एग्जाम में मल्टीपल चॉइस देखने को हमेशा मिलता है, इसीलिए इसको मिस मत कीजिए, इसको स्किप नहीं करना है। यहाँ थोड़ा सा ध्यान से समझना है, इससे मल्टीपल चॉइस का रहता है। जब भी आप किसी समीकरण को बनाएंगे और जब बनाएंगे, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन दे देगा two x square plus five x plus four, ऐसे कोई क्वेश्चन दे दे, ध्यान से समझिएगा। अब बोलेगा कि पता है इसको कैसे बनाइए, किसी भी विधि से नहीं, बस ये फॉर्मूला लगा के बनाइए। क्या लगा के बनाइए? फॉर्मूला लगा के। तो जब आप फॉर्मूला लगाएंगे, ध्यान से समझिएगा, जब आप इस फॉर्मूला को लगाएंगे तो ये वाला सबसे पहले फॉर्मूला लगाएंगे, d बराबर b square minus four a c. आप तो जानते हैं ए बी सी कौन होगा, पहला वाला ए होता है, ई वाला बी होता है, ई वाला सी होता है। जब इसको लगा के इसको जब बनाइएगा, अगर ये बनाते समय इसका आंसर अगर जीरो आ जाए, जीरो से बड़ा आ जाए, जीरो से बड़ा का मतलब क्या होता है जी, जीरो से बड़ा का मतलब मान लीजिए एक आ जाए, दो आ जाए, तीन आ जाए, चार आ जाए, पाँच आ जाए, यानी कि b square minus four a c को अगर बना रहे हैं और इसका आंसर जीरो से अगर बड़ा आ रहा है तो उसका दो गो आंसर होगा। कितना आंसर होगा? दो गो, क्योंकि ये द्विघात समीकरण है ना। कितना है बाबू? द्विघात समीकरण है, तो इसका कितना आंसर होगा? वो तो द्विघात है तो दो होगा ही, लेकिन दोनों आंसर अलग अलग होगा। ये नहीं कि मान लीजिए कि एगो x बराबर x का मान दो आता है ना, एक x बराबर एक आ गया, एगो फिर x का मान एक आ गया, दोनों आंसर x का बराबर नहीं आएगा। कब नहीं आएगा? जब ये जीरो से बड़ा रहेगा। समझिएगा, जब ये निकालिएगा d, और d निकालने के बाद क्या आ जाए, ये दोनों आपस में अगर क्या आ जाए, जीरो आ जाए, मतलब इसको बनाते समय जीरो से बड़ा आ जाए, यानी एक दो तीन चार पाँच यानी पचास साठ कुछ भी आ जाए, तो वो हमेशा उसका अलग अलग दो ठो आंसर होगा। लेकिन अगर इसको हम लोग बना रहे हैं, आप बनाते समय अगर इसका आंसर जीरो आ जा रहा है, मान लीजिए कुछ देर के लिए अगर हम यहाँ पे, यहाँ देखिए b का मान मान लीजिए कि यहाँ चार रखते हैं, चार चौका सोलह minus four into one into में ये भी चार। ध्यान से समझिएगा, अगर एक समीकरण हो, ठीक है, यहाँ समीकरण को देखिए कैसे हम बना रहे हैं। समीकरण अगर दे दिया हो, ए हो गया, यहाँ पे ए हो गया, यानी x square plus four a c, यानी कि यहाँ हो जाएगा आपका फोर एक्स अब प्लस में फोर। अगर ऐसा समीकरण दे दे तो आप क्या कीजिएगा, यहाँ d बराबर जब निकालिएगा तो होगा b square minus four a c. B का मान कितना है, तो b का मान चार है, तो चार का स्क्वायर माइनस फोर, ए का मान कितना है एक, और सी का मान कितना है चार, तो ये चार चौका सोलह, ए भी चार चौका सोलह, सोलह में से सोलह गया कितना आया जीरो। अगर d का मान जीरो आ जाए तो इसका आंसर, तो उसके बाद से ये फॉर्मूला लगा के आप क्या कीजिएगा, x का मान निकालिएगा, यहाँ b भरिएगा, b जितना दिया है उतना भर दीजिएगा, और यहाँ d बराबर क्या भरिएगा, d बराबर जीरो। तो याद रखिएगा ये x का मान दो ठो तो आएगा, लेकिन दोनों क्या होगा, समान होगा, एक ही जैसा होगा। यहाँ पे दोनों आंसर क्या होगा, समान होगा। हमेशा द्विघात समीकरण में दो ठो आंसर होगा, ये दिमाग में रख लीजिए। लेकिन अगर जीरो से बड़ा हुआ तो दोनों आंसर अलग अलग होगा, एगो अगर पचास आ रहा है तो एगो पचपन साठ, माने अलग अलग दोनों आएगा। अगर वो जीरो के बराबर हो गया, ये b square minus four ac यानी d जो है, अगर पूछेगा आपसे कि इसको विवेचक भी कहते हैं, क्या कहते हैं, विवेचक बोलते हैं, विविक्तिकर बोलते हैं। आपसे एग्जाम में मल्टीपल चॉइस में क्वेश्चन पूछेगा कि अगर विवेचक जीरो के बराबर हो, यानी विवेचक मतलब d अगर जीरो के बराबर हो, आंसर दो होगा, लेकिन दोनों बराबर हो तो आंसर भी क्या होगा, आपस में बराबर होगा। अगर d बराबर जीरो आ जाए आंसर इसको बनाते वक्त, तो क्या होगा, दोनों का आंसर समान होगा यानी बराबर होगा। ठीक है, अगर d का मान जीरो से बड़ा आ जाए, क्या आ जाए, जीरो से बड़ा आ जाए, तो उसका आंसर दो ठो तो आएगा लेकिन दोनों अलग अलग आएगा। अगर d का वैल्यू जीरो से छोटा आ जाए, अब जीरो से छोटा क्या होता है भाई, जीरो रुपया नहीं है तो इससे छोटा माइनस एक माइनस दो, यानी d का वैल्यू अगर माइनस में आ जाए तो उसका कोई हल नहीं होगा, उसका कोई आंसर नहीं होगा, उसका कोई x का मान नहीं होगा। यह वही लिखा है कि दो भिन्न वास्तविक मूल कब होता है, यानी दो अलग अलग मूल, यानी x का मान कैसे निकलेगा, जब क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा, b square minus four a c. दोनों आंसर बराबर कब होगा, जब यहाँ b square minus four a c zero के बराबर होगा। और यहाँ कोई वास्तविक मूल नहीं होगा, कोई x का मान कब नहीं होगा, जब यहाँ जीरो से छोटा होगा, यानी कि इसका आंसर किस में आएगा, माइनस में। यहाँ कोई भी आ जाए ए बी सी डी कुछ भी अगर आंसर माइनस में आ जा रहा है तो इसका मतलब उसका कोई हल नहीं होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये बेसिक फंडा समझ में आया होगा। अगर लगा हो जबरदस्त वीडियो तो इसको दबा के शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। फिर हम लोग देखते हैं अब इसके मल्टीपल चॉइस, तो मल्टीपल चॉइस देखिए चैप्टर कंप्लीट होगा तो आपको एक एक मल्टीपल चॉइस हम लोग मतलब इसमें लाइन बाय लाइन सीक्वेंस के हिसाब से आपको बताया जाएगा। आ, एक भी आप क्वेश्चन को मिस्टेक मत कीजिएगा, जो भी डाउट होगा उसको पूछिएगा कमेंट बॉक्स में, उसको बढ़िया से सॉल्व करके हम बताएंगे। ठीक है, तो अब बिना देर किए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन।